बेशक हुंडई मोटर्स ने अपनी एंट्री लेवल हैचबैक सेंट्रो को क्लोज कर दिया है, लेकिन जल्द ही हुंडई अपनी सबसे छोटी और सबसे किफ़ायती अंडर फाइव लाख की एक ऐसी शानदार गाड़ी लॉन्च करने वाली है, जो लुक में वेन्यू से मिलने वाली है और जिसे आप मिनी वेन्यू भी कह पाएँगे। और कार और बाइक्स के दीवानों के लिए न्यू ईयर 2023 होने वाला है बहुत ही खास, क्योंकि न्यू ईयर की शुरुआत के साथ ही विभिन्न वाहन निर्माता कंपनियाँ अपने कस्टमर्स के लिए नए नए मॉडल्स लॉन्च करने वाली हैं और एशिया का सबसे बड़ा automotive show Delhi auto expo जनवरी 2023 में लौटने के लिए पूरी तरह तैयार है और यह कार्यक्रम 13 से 18 जनवरी 2023 में ग्रेटर नोएडा में शोकेस किया जाएगा। और जहाँ पर लॉन्च होने वाली हैं हुंडई मोटर्स की भी कुछ ऐसी शानदार गाड़ियाँ जिनका 2022 में काफ़ी इंतजार किया गया, जिनमें से फर्स्ट है Creta फेसलिफ्ट न्यू जनरेशन, इसके अलावा verna का न्यू फेसलिफ्ट वर्जन और आइकॉनिक ई सिक्स ई आने वाली है। इसके अलावा एक ऐसी कार जिसका कि काफ़ी लंबे समय से इंतजार किया जा रहा है, खास तौर से टाटा की पंच लॉन्च होने के बाद में मार्केट में अवेलेबल सभी ऑटोमोबाइल्स कंपनियाँ अपनी मिनी टाइप की एसयूवी लाने वाली हैं और ऐसी माइक्रो एसयूवी जिसका कोड नेम हुंडई मोटर्स ने ए आई थ्री दिया है, ऑटो एक्सपो में शोकेस होने वाली है। और ये हुंडई की नई मिनी एसयूवी 2023 में ही मार्केट में भी अवेलेबल हो जाएगी। और अब मार्केट में अच्छा खासा कंपटीशन स्टार्ट होगा, क्योंकि टाटा पंच हो या फिर रेनो काइगर या फिर निशान मैग्नाइट या सिट्रॉन सी थ्री जैसी गाड़ियां, उनको हुंडई की ये ए आई थ्री काफ़ी कंपटीट करने वाली है, क्योंकि ये सबसे छोटी और सबसे सस्ती हुंडई की एसयूवी होगी बेशक, लेकिन लुक में बिल्कुल वेन्यू की तरह शानदार होने वाली है। और हुंडई की इस माइक्रो एसयूवी में 1.2 लीटर का पावरफुल इंजन होगा, 83 पीएस की पावर, 114 एनएम का टॉर्क, मैनुअल ऑटोमेटिक दोनों ही ऑप्शंस मिलेंगे। और सबसे बड़ी बात है कि कार निर्माता इसे सीएनजी फ्यूल के साथ भी पेश करेगा। और फीचर्स की बात करें तो 8 इंच का touch screen infotainment system, Android Auto connectivity, automatic AC unit के साथ में power window, reverse camera, electrical adjustable ORVM जैसे सभी शानदार फीचर्स होंगे। और प्राइस रेंज में भी टाटा पंच और सिट्रोन की सी थ्री को ये गाड़ी कंपटीट करने वाली है, तो कस्टमर के लिए काफी शानदार विकल्प होगा। और टू व्हीलर सेगमेंट की most popular company TVS Motors की तरफ से भी अपडेट है कि जल्द ही टीवीएस अपना फ्लेक्स फ्यूल का बाइक भी लाने वाला है, यानी कि फोर व्हीलर्स के बाद में अब बाइक में भी आपको फ्लेक्स फ्यूल का सिस्टम मिलने वाला है, यानी कि काफ़ी कम प्राइस में आप बाइक को रन कर पाएंगे। और जहां पर 2022 में कई शानदार गाड़ियां लॉन्च हुई, टाटा मोटर्स, महिंद्रा, किया मोटर्स हो या फिर एमजी और मारुति की, साथ ही कुछ गाड़ियों के अपग्रेड मॉडल्स भी आए। वहां पर 2023 में कुछ ऐसी गाड़ियां भी लॉन्च होने वाली हैं जिनका 2022 में काफ़ी इंतजार रहा और न्यू ईयर अब स्टार्ट होने वाला है। और सभी वाहन निर्माता कंपनियां अपने मॉडल्स को अपग्रेड करने के साथ-साथ न्यू मॉडल्स को भी पेश करने की तैयारी कर रही हैं। और यहां हम आपको अपडेट करते हैं 2023 में आने वाली 10 नई गाड़ियों के बारे में, जिनमें शामिल है मारुति सुजुकी के अलावा Toyota Motors, Mahindra Automobiles, Tata Motors, Hyundai India, Honda Motors के अलावा किया मोटर्स भी, जिनकी टॉप 10 ये गाड़ियां लॉन्च होने वाली हैं जनवरी टू मार्च मंथ के अंदर। और इसमें फर्स्ट है मारुति सुजुकी, देश की सबसे बड़ी ऑटोमोबाइल्स कंपनी, अपनी दो नई एसयूवी लॉन्च करने की तैयारी में है और इनकी लॉन्चिंग से पहले ही जनवरी 2023 ऑटो एक्सपो में इन्हें शोकेस किया जाएगा। इसमें फर्स्ट है 5 डोर की जिमनी, सेकंड है वाईटीबी कोड नेम वाली बलेनो हैचबैक पर आधारित एक नई कूपे टाइप की एसयूवी, जिसमें मिलने वाले हैं शानदार फीचर्स। बात करें ऑफ रोडिंग में जिमनी 5 डोर को, जो कि सीधे-सीधे महिंद्रा मोटर्स की ऑफ रोडिंग एसयूवी महिंद्रा थार को कम्पीट करने वाली है प्राइस लेवल पर, इसके अलावा फीचर्स और कंफर्ट पर। इसके अलावा नेक्स्ट है मारुति सुजुकी की मारुति फ्यूचरो ई, जिसका कि प्रोडक्शन वर्जन अब लॉन्च होने वाला है। इसके अलावा देश की प्रमुख वाहन निर्माता कंपनी टाटा मोटर्स 2023 में हैरियर और सफारी एसयूवी का फेसलिफ्ट वर्जन लॉन्च करने वाली है। तो अगर आप हैरियर या सफारी परचेज करने का प्लान बना रहे हैं तो इन ऑल न्यू शानदार अपडेट का वेट कर सकते हैं। और इन दोनों मॉडल्स के बारे में ही डिटेल्स इंफॉर्मेशन 2023 auto expo में मिलने वाली है। नए मॉडल में डिजाइन में बदलाव और इंटीरियर को अपग्रेड किया जा रहा है। इसके अलावा एक सबसे शानदार अपग्रेड होगा हैरियर और सफारी फेसलिफ्ट में मिलने वाला है एडास का, यानी कि एडवांस ड्राइवर असिस्टेंट सिस्टम जैसे एडवांस फीचर्स, जिसमें कि adaptive cruise control, autonomous emergency braking, blind spot monitoring, lane assist जैसे सभी शानदार फीचर्स। इसके अलावा जो लोग हुंडई की क्रेटा परचेज करने जा रहे हैं तो जल्द ही क्रेटा का फेसलिफ्ट वर्जन आने वाला है, तो क्रेटा का वेट कर सकते हैं ऑल न्यू अपग्रेड के साथ, ताकि आपको शानदार लुक के साथ में कुछ और नए जानदार फीचर्स भी मिल पाएं। और इसी के साथ हुंडई मोटर्स की सिस्टर कंपनी किया मोटर्स भी अपनी एसयूवी सेल्टोस का फेसलिफ्ट वर्जन भी जल्द ही लॉन्च करने वाली है और पॉसिबल है आपको फर्स्ट टाइम ये auto expo 2023 में मिल पाए। तो आप सेल्टोस भी अगर न्यू परचेज करना चाहते हैं तो वेट कर सकते हैं जनवरी एंड तक। इसके अलावा होंडा मोटर्स अब एक कॉम्पैक्ट एसयूवी लाने की तैयारी में है और केवल इतना ही नहीं, मारुति सुजुकी अपनी मौजूदा स्विफ्ट का भी एक अपडेटेड वर्जन लाने वाली है। साथ ही इसका एक पावरफुल वर्जन भी हाइब्रिड ऑप्शंस के साथ में लॉन्च होगा और यूथ को ध्यान में रखते हुए अब स्विफ्ट का स्पोर्ट्स वर्जन भी आने वाला है, जो पावर में तो काफ़ी दमदार होगा ही, साथ ही जिसमें जानदार फीचर्स भी मिलने वाले हैं। तो अगर आप ऑल न्यू स्विफ्ट चाहते हैं तो वेट कर सकते हैं 2023 का। और इसके बाद है महिंद्रा मोटर्स, जो कि अपनी बेहद लोकप्रिय ऑफ रोड एसयूवी थार का फाइव डोर वर्जन भी लाने वाली है। और इस कार की लंबाई मौजूदा थार से ज़्यादा होगी, कंफर्ट और स्पेस ज़्यादा होने वाला है। और बात करें अगर हुंडई मोटर्स की, तो हुंडई मोटर्स भी अपनी ग्रैंड आई टेन नियोस का फेस लिफ्ट वर्जन लॉन्च करने वाली है। अन्य गाड़ियों की बात करें तो मारुति अपनी एक ऑल न्यू एमपीवी लाने की तैयारी में है, यानी कि अब अर्टिगा के अलावा एक और शानदार ऑप्शंस मारुति के पोर्टफोलियो में मिलने वाला है। और यहाँ पर महिंद्रा मोटर्स जहाँ पर फाइव डोर वर्जन लाएगी थार का, वहाँ पर बोलेरो नियो फेस लिफ्ट भी लाने वाली है, यानी कि मौजूदा नियो का एक अपग्रेडेड वर्जन लॉन्च होने वाला है। इसके अलावा महिंद्रा एक्स यू वी फोर हंड्रेड भी अब लॉन्च होगी तथा X U V three hundred S U V का इलेक्ट्रिक वर्जन भी आने वाला है। और टाटा मोटर्स यहाँ पर अपनी एल्ट्रोज और टाटा पंच दोनों ही गाड़ियों के इलेक्ट्रिक वर्जन auto expo 2023 में शोकेस करने वाला है। बात करें टोयोटा मोटर्स की, तो Toyota Innova high cross company की मौजूदा एमपीवी की अपग्रेडेड वर्जन होने वाली है। इसके अलावा टोयोटा एक कूपे टाइप की एसयूवी भी लॉन्च करने की तैयारी में है। और किया मोटर्स की बात करें तो किया मोटर्स जहां पर सेल्टोस का फेसलिफ्ट लाएगी, वहां पर कार्निवाल का भी एक लेटेस्ट वर्जन लाने वाली है। और होंडा मोटर्स का जैसा हम आपको बता चुके हैं, एक कॉम्पैक्ट एसयूवी लाने की तैयारी में है। तो काफ़ी सारी गाड़ियां हैं जो आपको फर्स्ट टाइम ऑटो एक्सपो के अलावा नेक्स्ट 2023 के फर्स्ट क्वार्टर में मार्केट में अवेलेबल होने वाली हैं। और अगर करंटली आपको स्ट्रांगली नीड नहीं है तो आप वेट कर सकते हैं इन ऑल न्यू एसयूवी, एमपीवी या फिर इन माइक्रो टाइप की एसयूवी का, जिस भी सेगमेंट को आप चाहते हैं, क्योंकि नेक्स्ट थ्री मंथ में आपको बहुत सारे ऑप्शंस मार्केट में मिलने वाले हैं, चाहे वो मार्केट की पॉपुलर गाड़ियों के फेसलिफ्ट वर्जन हो या पॉपुलर कंपनियों द्वारा लॉन्च किए जाने वाली न्यू गाड़ियां हो। तो दोस्तों आप भी रह सकते हैं AUTOMOBILE वर्ल्ड्स की इंफॉर्मेशन से सबसे पहले अपडेट चैनल को सब्सक्राइब करके, और इसी के साथ अपनी सभी क्वेरी का डेली सोल्यूशन ले सकते हैं डेली इंस्टाग्राम पर हमारे साथ लाइव चैट करके। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। नमस्कार दोस्तों।